और फिल्म मेकर Mahesh Bhatt आज अपना तिहत्तरवां जन्मदिन मना रहे हैं। इस मौके पर उनकी बेटियों ने उनके लिए Instragram पर पोस्ट डालकर उन्हें विश किया है। पूजा भट्ट और आलिया भट्ट ने इस बर्थडे सेलिब्रेशन की कुछ पिक्स भी शेयर की, जिनमें आलिया भट्ट पापा के पीछे गुब्बारा लिए चुलबुले अंदाज में नजर आए। पूजा ने फोटो शेयर करते हुए Mahesh Bhatt के लिए लिखा बर्थडे बॉय, वहीं आलिया को सेटिंग गर्ल लिखा है। साथ ही आपको बता दें कि इस तस्वीर को देखकर पूजा की बात वाजिब भी लगती है, क्योंकि आलिया इस फोटो में लाइमलाइट चुराते हुए दिख रही है। खास बात यह रही कि इस पार्टी को अटेंड करने के लिए आलिया भट्ट के बॉयफ्रेंड रणबीर कपूर भी पहुंचे और यहां पर रणबीर कपूर ने फोटोज भी क्लिक करवाई। आलिया भट्ट अपनी शूटिंग में बिजी रहने के बावजूद परिवार के लिए समय निकालना कभी नहीं भूलती। पापा के बर्थडे पर आलिया ने एक छोटा सा सेलिब्रेशन किया। दरअसल इस सेलिब्रेशन में परिवार के बाकी लोग ही शामिल हुए थे। पूजा और आलिया की Instragram पोस्ट को देखकर पता लगाया जा सकता है कि Mahesh Bhatt फोटोज के लिए पोज दे रहे हैं, लेकिन आलिया उनके पीछे बलून लेकर खड़ी हुई शैतानी के मूड में दिख रही हैं। और इस मौके पर Mahesh Bhatt की पत्नी सोनी राजदान ने भी उन्हें सोशल मीडिया पर हैप्पी बर्थडे डार्लिंग कहकर विश किया है। आज यानी 20 सितंबर को Mahesh Bhatt के बर्थडे के दो दिन पहले 18 सितंबर को आलिया की बेस्ट फ्रेंड आकांक्षा रंजन आकांक्षा रंजन कपूर का भी बर्थडे था और आलिया ने अपनी बेस्ट फ्रेंड को Instragram पर एक फोटो डालकर विश किया था। और अब बात करें सोनू सूद की, तो इंसानों के मसीहा कहे जाने वाले एक्टर सोनू सूद ने इनकम टैक्स की रेड के चौथे दिन एक बयान जारी किया है। उन्होंने कहा कि जरूरतमंदों की मदद करते रहेंगे। उन्होंने ट्वीट कर कहा कि हर बार कहानी बताने की जरूरत नहीं होती, समय खुद ब खुद इसे बताएगा। मेरे घर आए कुछ मेहमानों ने उनके कारण मैं पिछले चार दिनों से लोगों की सेवा नहीं कर पा रहा था, लेकिन अब मैं लौट आया हूं। सोनू ने आगे कहा कि मैं अपनी क्षमता के मुताबिक भारत के लोगों की भलाई के लिए काम करने का संकल्प ले चुका हूं। मैं इंतजार कर रहा हूं कि मेरे फाउंडेशन में जमा पैसों की आखिरी किश्त तक किसी भी तरह जरूरतमंद लोगों की जान बचाई जा सके। मैंने कई मौकों पर बड़े-बड़े ब्रांड को मेरी फीस के बदले लोगों की भलाई का काम करने के लिए कहा है। मेरा सफर जारी रहेगा। उन्होंने आखिर में लिखा कि कर भला हो भला और अंत भले ही भला। और ऐसे में इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के मुताबिक सोनू सूद को फिल्म इंडस्ट्री से जो पैसा मिलता था उसमें से काफी पैसा उन्होंने अपनी इनकम ना दिखाकर कई फर्जी कंपनियों के जरिए अनसिक्योर्ड लोन दिखाया हुआ है। हालांकि विभाग का यह दावा है कि अब तक की गई जांच के दौरान 20 ऐसी कंपनियों का पता चला है जिनसे सोनू सूद द्वारा अनसिक्योर्ड लोन दिखाया गया है, जबकि ये पैसा उनकी अपनी कमाई था। विभाग के आला अधिकारियों के मुताबिक जब इन शेल कंपनियों के कर्ताधिकारियों से पूछताछ की गई तो उन्होंने शपथ पत्र के जरिए स्वीकार किया कि उन्होंने सोनू सूद को बोगस एंट्री दी थी और अब तक 20 करोड़ रुपए से ज्यादा की इनकम टैक्स चोरी का पता चल सका है।
और अश्लील फिल्म मामले में आरोपी बिजनेसमैन और बॉलीवुड एक्टर शिल्पा शेट्टी के पति राज कुंद्रा की जमानत अर्जी पर आज किला कोर्ट में सुनवाई होने वाली है। बता दें कि राज कुंद्रा ने शनिवार को जमानत अर्जी दाखिल कर ये दावा किया है कि उन्हें बलि का बकरा बनाया जा रहा है और मामले में दाखिल पूरक आरोप पत्र में कोई सबूत नहीं है जो कथित आपत्तिजनक फिल्म बनाने में उनकी प्रत्यक्ष संलिप्तता को साबित करे। ये मामला आपको बता दें कि जांच कर रही अपराध शाखा ने कुंद्रा और तीन अन्य के खिलाफ कथित तौर पर अश्लील यानी पॉर्न फिल्म बनाने और कुछ ऐप की मदद से उन्हें प्रसारित करने के आरोप में हाल ही में पूरक आरोप पत्र दाखिल किया था और इसके बाद आरोपी ने मेट्रोपॉलिटन अदालत का रुख किया है और तर्क दिया है कि व्यवहारिक रूप से इस मामले की जांच हो चुकी है। बता दें कि शिल्पा शेट्टी के पति राज कुंद्रा को मुंबई से 19 जुलाई को गिरफ्तार किया गया था। उनके खिलाफ भारतीय दंड संहिता और सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम की विभिन्न धाराओं के तहत मामला दर्ज किया गया है और इस वक्त कुंद्रा न्यायिक हिरासत में है। वकील प्रशांत पाटिल के जरिए दाखिल की गई जमानत अर्जी में कुंद्रा ने दावा किया है कि आज की तारीख तक अभियोजन के पास एक भी ऐसा सबूत नहीं है जो हॉट शॉट ऐप को कानून के आधार पर अपराध के साथ संबंध कर सके। अभियोजन के मुताबिक हॉटशॉट ऐप के जरिए आरोपी अश्लील सामग्री को अपलोड और स्ट्रीमिंग करता था।